परमपरिक पर्व, होली और लोग सबाचुनाओं को सकुशल संपन कराने के लिए पुलिस एमम सेना के जवानों ने सोमवार को कैंट थाना के से फ्लैग मार्च निकाल कर जंता के भीतर सुरच्छा का एहसास दिलाया फ्लैग मार्च आजा चौक बेतिया हता च्छा संग चौक होते हुए कैंट थाना पर जाकर समाथ हुआ इस समन में गुरकपुन निवस से बात करते हुए सीओ कैंट परभात राय ने बताया की कार्ण बताय चार यह कार्ण कार्ण के बताया बताया भीत बताया के साफना चौक वेरे बताया थाण लुए इस फ्लैग मार्च का जो उद्देश है लोगों के अंदर जो है बिश्वास का पैदा करना पूलिस के प्रति और लोगों के अंदर ये लोगों को लगे कि हम लोग एक सुरुच्छित माहौल में जिवन्यापन कर रहे हैं और आगामी पर्व को लेकर के जो है ये अभियान चलाए जा रहा है कि हर आदमी के अंदर गोरक पूर्वासियों के अंदर अंदर सभी लोगों को ये विश्वास पैदा हो और ये अगला पर्व भी वो होली का पर्व और चुनाव का भी एक पर्व ही है राश्ची पर्व के रूप में माना जाता है तो ये दोनों जो है पर्व सब लोग सुरुच्छित माहौल में मना सकें इसका मुखे उद्देश यही है और अपराधी तत्तों पर कड़ी नजर रखी जा सकें